रशिया की यूकरियन पर हमला करने के बाद यूरोपी कई दवाईयों की कमपनी ने रशिया में अपना प्रोडक्शन बंद कर दिया है जिसके वज़े से रशिया में दवाईयों की सप्लाइक तम पड़ सकती है और ऐसा ना हो इसलिए रशिया ने इलिया को एक ओफर दिया है। रशिया का ये मानना है कि वेश्टन कंपनीज जो दवाईयां मेंगे दामों पर देती आई है। वही दवाईयां भारत कम कीमत में रशिया के बाजारों में बेश सकता है। इससे भारत की कंपनीज को एक बड़ा मुका तो मिलेगा ही, साथ ही रस्या की एकनोमी भी बूश्ट करेगी.